तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम वाट्साप के ऐसे 5 important features देखने वाले जो बहुत लोगों को पता ही नहीं तो सबसे पहला feature है stylish का तो stylish feature का यूज करके आप कोई भी text आप send कर रहे हो message send कर रहे हो किसी को भी उसको आप एक तो bold में convert कर सकते हो या फिर italic में या फिर strike through तो यह different type of style से जो आपके message को दे सकते हो जैसे यहाँ पर आप में एक message लिखता हूँ और जो भी text लिखूँगा जो भी message लिखूँगा उसके पहले में उजे अगर bold करना है मतलब उसकी जो width है वो मुझे बढ़ानी है उसको highlight करना है तो मैं उसके पहले star लिखूँगा और उसके end के बाद भी मैं star लिखूँगा और अगर उसको मैं style italic form में करना है तो मैं उसको पहले special character यूज़ करूँगा जो है underscore उसके बाद वो text लिखूँगा उसके बाद फिर से underscore करूँगा अब मुझे strike through करना है जैसे आप देख सकते हो strike through के लिए आपको ये special character है exactly यही special character आपको use करना है और आपको end में भी use करना है तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी text है आपका उसका strike through आए जाएगा अब आपको ये सारे type नहीं करने जो भी special character है वो type करने में आप आपको difficulty जा रही है तो आपको क्या करना है completely भी जितना भी text है उसको यहाँ पर आपको type कर लेना है उसके बाद आपको सारे text को select कर लेना है और यहाँ आप right side में देख सकते हो three dots है select करने के बाद वहाँ पर जब भी आप click करोगे तो आप जो भी आपको style आपको select करनी है वो आप यहाँ से select कर सकते हो अगर आपका कोई software attachment है जैसे तो यहाँ से आप वो भी उसका use कर सकते हो तो दोस्तों यह हुआ अपना पहला feature तो चलिए बढ़ते हमारे next feature क्यों हो अगर आपके पास PC है या फिर laptop है तो आपका जो WhatsApp आप use कर रहे हो mobile पे वही WhatsApp आपके PC पे use कर सकत आपके mobile का तो दोस्तों जैसा आप screen पे देख सकते हो मेरा जो भी WhatsApp था वो मेरे laptop पे open हो गया है तो चलिए बढ़ते हमारे next feature की और यह है अब जब भी किसी के चाइट करते हो किसी के साथ बात करते हो message send करते हो कोई भी contact को तो आपको by default जो है वाइड बैगराउंड मिलता ह और वहां से आपको gallery में से वही wallpaper select करना होगा जो आपको पसंद है और आपको chat पे वहाँ पे लगाना है तो आप जैसे देख सकते हो कि यहाँ पे आपको एक sample दिखाए देगा वहां से आप wallpaper set कर सकते हो और इसमें बात यह है कि आप जो भी WhatsApp पेपर set करो कि वह हर एक profile में व उसके लिए आपको वह contact को select करना पड़ेगा और वहां से आपको view contact में select करना पड़ेगा उसके बाद आपको custom notification पे आपको click करना होगा और उसके बाद आपको custom notification on करना है वहाँ पे जो tick mark देख सकते हो आप right side में उसको आपको on कर देना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको बहुत सारे options जिखाए देगे, जैसे notification tone, मतलब जब भी आपको उसका message आएगा, तो एक specific आपको ringtone वहाँ पर ring हो जाएगी और यहाँ पर आप दूसरे भी feature देख सकते हो जैसे कि vibrate या फिर pop-up notification या फिर उसके color है वो भी आप change कर सकते हो आपके mobile के configuration के accordingly, यह बहुत ही जादा important मुझे feature लगा, तो चलिए बढ़ते हैं हमारे next feature क्यों, तो next feature है backup के लिए, तो आपको सबसे पहले आपको setting में जाना पड़ेगा, और वहाँ से आपको chats में जाना पड़ेगा, और वहाँ से आपको click करना है chat backup पे, और यहाँ पे आपको google का account attached रहना चाहिए by default आपके mobile में, तो इससे आप क्या कर सकते हो, मतलब जब भी आप कोई wifi से यह तो आप select कर सकते हो, यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो screen पे, आपको email का जो भी है, आप वहाँ पे select करके आप उसको use कर सकते हो, तो जब भी आपका कोई backup का time select रहता है, particular time spirit select रहता है, जैसे मेरा है रात के 2 बज़े, तो जब भी वो दो बज़ जाएगे, तो मेरा जो drive है, google drive पे, मेरा जो जो भी data है, वो set हो जाएगा, वो आपे save हो जाएगा, तो जब भी में कोई अगर कही और mobile मेरा ये खो जाता है, या फिर किसी और mobile में मुझे use करना होता है, तो में जब भी backup करूँगा, जो भी मेरा restore करूँगा वहाँ से में WhatsApp का, जो भी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज सिस्क्राइब करो, तिल देन, टेक क्या